वेल्कम तु माई चैनल गार्णिंवेट पूनम कैसे हैं दोस्तों आप सब आज की जो मैं इंफोमेशन आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं दोस्तों वो मेरे एक इंडोर प्लांटर है जो मैं लेकर आई थी 6 मन पहले तो उसका आपके साथ शेयर करूँगी कि वो कैसा रहा अच्छा रहा मेरे साथ खराब रहा उसका एक्सिरियंस जो भी उस प्लांटर के मैरत हैं वो सब मैं आपके साथ शेयर करूंगी और मैं अंदर इसलिए बना रही हूं दोस्तों क्योंकि वो अंदर ही मैंने भाइन ड्राइंग जिसको मैं लेकर आई थी 6 मन पहले बंजारा मार्केट डेली से लाई ठीड तो यह बहुत अच्छा है वैसे तो मेरा यह लेकर आई हूँ इसमें तीन प्लांट लगाए थे तो फिलाल वह चेंज कर दिये हैं मैंने तो इसमें फिलाल के लिए मेरे पास तीन प्लांटर है यह लगा रखें अब इसी के बारे में आपके साथ बात करूंगी दोस्तों तो दोस्तों वैसे तो यह प्लांटर बहुत अच्छे रहते हैं इंडोर में मैंने कॉर्णर पर लगाया है क्योंकि कोर्णर पर यह सेफ रहेगा और गिरने का डर भी नहीं है इसमें तो इसी की मैंने आपके साथ शेयर करना चाहरी हूं मेरा एक्सपिरियंस तो देखिए दोस्तों वैसे तो ये प्लांटर में कोई दिक्कत नहीं है लेकिन आपको जब आप अंदर रखते हैं तो हमें थोड़ा इसमें ध्यान देना है पानी का क्योंकि जो पानी हम डालते हैं उससे हमारा प्ला नीचे पहले मैं आपको बताती हूं देखो ये तीन स्पेस नीचे भी है इसमें एक्स्टा रखने के लिए अगर आप कुछ रखना चाहो तो यहां पर भी रख सकते हो चीज तो मैं तो फिलाल नीचे तो नहीं रखा है बेस में मैंने इन तीन प्लांटर में ही रखा था मै तो इसमें देखो यह रखा है मैंने लेडी पाम जिसको बोलते हैं यह वाला टेबल पाम यह रखा है और एक यह मैंने पीस ली रखा है और एक स्नेक प्लांट पहले भी दोस्तों मेरा एक स्नेक प्लांट था लंबा वाला तो वह मेरा पानी के वज़े से क्या है खराब हो नीचे पे उसके ट्रे भी थी मेरी रखी वी तो फिलाल खराब हो गया प्लांट और इसमें देखो इस वाले में भी पानी उन लोगों ने थोड़ा ज्यादा डाला तो मेरा ये पाम का पिर बहुत अच्छा था लेकिन थोड़ा थोड़ा करके देखो खराब होने लग गया त तो यह देखिए दोस्तों मैं बताती हूँ प्रॉब्लम क्या हुई यह देखिए मेरे ओर वाटरिंग जो पानी हुआ पानी इस पे डाला नीचे गया और उसमें जंक लग गया रस्टिंग हो गया तो यह दिक्कत हुई यह तो छोटा है प्लांटर फर बाद मैंने इसका प यह दो देखा तो मेरा प्लांट भी गया साथ मेरा पॉर्ट में भी दिक्कत आगई दोस्तों तो आज में यही एक्सपीरियंस बताना चाहरी थी आपको कि वैसे कोई प्लांटर में कोई दिक्कत नहीं है लेकिन आपको अगर उसे अपने साथ लॉंग लास्टिंग बनाना करके रखा कि जिससे वह पानी उनके नीचे पर टच ना हो पाए दोस्तों तो आज मैं इसी जो यह प्रॉब्लम हुई है इसी को भी सही भी करूंगी दोस्तों और आपको दिखाते हूं तो यह लेडी पाम जो होता है इसमें ज्यादा पानी की जरूत नहीं होती तो जब भ आप क्या करिए उसे एक दिन के बाद भार लाइए अंदर वापस रख सकते हैं लेकिन प्लांट को भार जरूर लाइए वन्ना दीरी धिर करके खराब हो जाता है तो मैंने क्या करा इस वाले को यह रखा और दूसरा जो मेरे पास लेडी पाम था यह मिली का है तो लीजी के शेयर भी किया था experience उस टाइम पे तो लेकिन यह है कि कोई लांग लास्टिंग कोई चीज नहीं होती दोस्तों खराब हो जाती है कोई बात नहीं पर मैंने अपना टाइम रहते हैं अपनी कमी को ठीक करने कर रही हूं तो मेरा प्लांटर सेफ रहेगा तो चलिए पहले मैं इन पानी नीचे ना जाए तो आप लोग भी अपने प्लांटर के देख लीजेगा तो यह देख होई पहले दूसरे में कम हुआ लेकिन जो तीसरा वाला मेरा प्लांटर है इसमें मेरा ज्यादा रस्टिंग हो गई है दोस्तों तो इसमें मैं पेंट कर रही हूं मेरे पास जो बर्जरर चोटे प्रेंट लेकर आई रहते मेरे प्लास्टिक अनुए बनाती हूं टींग करती हूं Um कि लेह होते हैं तो इसी सिमें करूंगी पयंट तो सबसे पहले हम एसे अच्छे से mix कर लेते हूं दोस्तो क्योंकि जो है एक साथ गाड़ा हो जाता है तो थोड़ा से मैंने थीन डाल के उसे ठंक से कर लिया है और अब मैं देखो इसमें लगा रही हूं और इसमें दोस्तो कम से कम मैं 0.2 coating करोंगी क्योंकि दो साथ को नियुको को छोड़ूँ कि थोड़ी दैर छोड़ूंगे और उसके बादने द्श्री कौटिंग मारूंगे क्योंकि थी सरय क्सिजिकरें वह पास तो ये देखिए तीनों प्लेंटर में कर दिया है और अब मैं इनको ओवरनाइट पूरा जो है सुखने के लिए छोड़ूगी क्योंकि अच्छे से सुखेगा तभी नहीं तो वह क्या होगा घीला रहेगा तो मेरा नीचे जो भी मैं उसके नीचे रखोंगी वह उसमें चिपक जाएगा तो अब मैंने यलो कलर इस ले किया क्योंक तो यलो कलर उसके साथ चल जाता है और अगर कोई और भी कलर आपके पास है तो वह भी कर सकते हैं क्योंकि अंदर का हिस्सा तो हमारा दिखता नहीं है दोस्तों तो हम दूसरा रंग भी मार सकते हैं जो हमारे पास पड़ा हो तो इसको हमेशा फ्रेंट्स कोशिश आपको य भी सकता है क्योंकी यहाँ पर हमारा फ्लांटर ना हमारा फ्लांटर घर गया तो हमारा uch फ्लांटर के साथ प्लां टूट सकता है क्यों विह में काम करना ज़रना वे फुरत सी शिवार के दीक吐ए गैई तो आपको साही कर लीजेगा बाकी प्लांटर बहुत अच्छा है और ऐसे कोई दिक्कत नहीं हुई बाकी उसमें फ्रेंट्स यह मेरी लापरवाही के वज़े से ही हुई है प्रॉबलम जिसको मैंने टाइम रहते साही कर लिया है दोस्तों तो अगर मेरी इंफोर्मेशन आपको अच्छ इसी और नेक्स्ट इंफोर्मेटी वीडियो के साथ आपके साथ तिल देन बाई फ्रेंड्स लोगवाइश देखें कितना सुन्दा लग रहा है ओके बाई दोस्तों